हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Unlimited Knowledge in medical science. तो गाइस आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं कुछ कॉमन ऐसी Antibiotics injections की जो कि बहुत ज़्यादा यूज किए जाते हैं, जो कि हर हॉस्पिटल में बहुत ज़्यादा यूज किए जाते हैं। अब वैसे गाइस Antibiotic की बात की जाए तो Antibiotic का यूज किया जाता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने के लिए। जब भी हमारी बॉडी में कोई भी किसी प्रकार का इन्फेक्शन होता है, यानी किसी बैक्टीरिया के द्वारा कोई इन्फेक्शन कोज होता है, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए, उसको रोकने के लिए, इनहिबिटिव करने के लिए और बैक्टीरियाज को किल करने के लिए जो टैबलेट्स या injections का यूज किया जाता है उन्हें Antibiotics बोलते हैं। तो गाइस आज की वीडियो हम कुछ ऐसे Antibiotic injections की बात करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा कॉमन है और बहुत ज़्यादा यूज किए जाते हैं, हर हॉस्पिटल में बहुत ज़्यादा यूज किए जाते हैं। तो गाइस सबके बारे में डिटेल से बात करेंगे, तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो गाइस चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस फर्स्ट नंबर पर जाती है हमारी जो है इंजेक्शन मोनोसेफ, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है हर हॉस्पिटल एनवायरनमेंट में। और गाइस सबसे कॉमन जो Antibiotic है वो है मोनोसेफ, जिसमें सेफ्ट्रियाक्सोन साल्ट पाया जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा यूज की जाती है। एक ग्राम में ही आपको देखने को मिल जाती है, जो कि गाइस बहुत ज़्यादा यूज की जाती है, जिसका यूज आईवी किया जाता है। वैसे आईएम इसका यूज नहीं करते हैं, ओनली जो Antibiotics है उनको ज़्यादातर आईवी यूज किया जाता है, जो कि ब्लड में जो इंजेक्शन के द्वारा इंसर्ट कर दिया जाता है। तो गाइस बात की जाए कि जो मोनोसेफ है इसका यूज कौन सी कंडीशन में किया जाता है, कौन सी बीमारी में किया जाता है। तो गाइस वैसे Antibiotics की बात की जाए तो सब Antibiotics का यूज अलग-अलग बॉडी पार्ट्स के लिए या फिर अलग-अलग एरियाज के लिए हो सकते हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं मोनोसेफ का कौन-कौन सी कंडीशन में, कौन-कौन सी डिजीज़ में यूज किया जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं एनसेफेलाइटिस, मतलब जब भी हमारे कोई भी ब्रेन से रिलेटेड कोई भी इन्फेक्शन होता है तो इसके लिए हम मोनोसेफ का यूज कर सकते हैं। और गाइस यूटीआई यानी यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, जब भी हमारे यूरिनरी ट्रैक्ट में कोई इन्फेक्शन हो जाता है, यानी यूरिथ्रा हुई, जैसे यूरिनरी यूरिटर हुआ, यूरिनरी ब्लैडर हुआ, और जो भी यूरिन का जो भी मार्ग है उसमें कहीं भी भी कोई भी इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए, उसको रोकने के लिए जो मोनोसेफ है उसका यूज किया जाता है। थर्ड नंबर पर जाती है अर्थराइटिस, यानी जब भी हमें कोई भी इन्फेक्शन होता है जोड़ों में, यानी जॉइंट्स में जो इन्फेक्शन होता है घुटनों वगैरह में, जैसे रूमेटॉइड अर्थराइटिस बोलते हैं, तो ऐसे कोई भी घुटनों वगैरह में इन्फेक्शन होता है तो उससे प्रिवेंट करने के लिए भी मोनोसेफ का यूज किया जाता है। और फोर्थ नंबर पर जाती है गनोरिया, यानी यह एक एसटीडी यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है। तो गाइस इससे प्रिवेंट करने के लिए भी मोनोसेफ का यूज किया जाता है। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं मोनोसेफ का यूज हमने चार बीमारियों में किया है। एक तो है एनसेफेलाइटिस एंड सेकंड नंबर पर है यूटीआई एंड थर्ड नंबर पर है अर्थराइटिस एंड फोर्थ नंबर पर है गनोरिया।
तो गाइस अब नेक्स्ट Antibiotic की बात करते हैं। तो गाइस अब नेक्स्ट Antibiotic वो आ जाती है पिपरसिलिन, जो कि पिपरसिलिन टेजोबैक्टम के नाम से आपको मिल जाती है, जिसमें पिपरसिलिन टेजोबैक्टम साल्ट है वो पाया जाता है, जो कि तेजाक नाम से आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है, जो कि four point five M G की आती है। तो गाइस वैसे बात की जाए तो यह हमें मतलब जो कॉम्बिनेशन है उसमें भी मिल सकता है, जैसे सेफ्ट्रियाक्सोन एंड पिपरसिलिन भी मिल सकता है या टेजोबैक्टम भी मिल सकता है। तो यहाँ पर इसका कॉम्बिनेशन भी हो सकता है, तो अलग अलग डिजीज़ के हिसाब से उसको कॉम्बाइन किया जाता है, कम्बाइन किया जाता है। तो यहाँ पर गाइस देख सकते हो पिपरसिलिन का यूज किसमें किया जाता है। तो गाइस पिपरसिलिन की बात की जाए तो इसका यूज किया जाता है treat bacterial infection in stomach, यानी जब भी हमारे स्टोमक में कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरिया के द्वारा इन्फेक्शन होता है, या फिर आंत वगैरह यानी बाउल में इन्फेक्शन होता है, या फिर लंग्स में होता है, स्किन में होता है, या फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में होता है, तो इसके लिए इसको प्रिवेंट करने के लिए, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने के लिए, किल करने के लिए जो Antibiotic का यूज किया जाता है उसे पिपरसिलिन एंड टेजोबैक्टम बोलते हैं, जिसमें पिपरसिलिन और टेजोबैक्टम साल्ट पाया जाता है। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो, एक तो स्टोमक मतलब स्टोमक में कोई भी इन्फेक्शन होता है, या फिर बाउल यानी स्मॉल इंटेस्टाइन एंड जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है उसके कोई भी एरिया में इन्फेक्शन हो जाता है, या फिर हमारे लंग्स में जैसे निमोनिया वगैरह हो जाता है, और या फिर स्किन में डर्मेटाइटिस हो जाता है, स्किन में कोई इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए, और फीमेल रिप्रोडक्टिव जो ऑर्गन्स होते हैं उनमें कहीं पर भी इन्फेक्शन हो जाता है किसी प्रकार का, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए जो पिपरसिलिन और तेजोबैक्टम उसका यूज किया जाता है, जो कि तेजाक नाम से आपको देखने को मिल जाती है। तो गाइस अब नेक्स्ट बात करते हैं। तो गाइस हमारी नेक्स्ट Antibiotic आ जाती है जिसका नाम है एमिकासिन, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है। गाइस इसका यूज किया जाता है जब सीरियस बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, जो सेफ्ट्रियाक्सोन जो मोनोसेफ नाम से आती है उसका यूज नॉर्मल बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए करते हैं, जब थोड़ा कम बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो इसके लिए इसका यूज किया जाता है। लेकिन जो अमिकासिन है उसका यूज किया जाता है जब सीरियस प्रकार का बहुत सीवियर इन्फेक्शन हो जाता है बॉडी में, तब इसको प्रिवेंट करने के लिए, उसको रोकने के लिए अमिकासिन इंजेक्शन का यूज किया जाता है, जो कि एक Antibiotic है। तो गाइस यहाँ पर आप देख भी सकते हो to treat serious bacterial infection, यानी जब बहुत सारा ज़्यादा सीरियस सीवियर इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको ट्रीट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। यह बैक्टीरिया को किल करता है एंड प्रिवेंट करता है उसकी ग्रोथ को, उसकी ग्रोथ को भी रोक देता है। तो गाइस इसका यूज भी यूटीआई वगैरह में, encephalitis and arthritis, rheumatoid arthritis and बहुत सारे इन्फेक्शन, यानी बॉडी में कोई भी किसी प्रकार का जब सीवियर इन्फेक्शन हो जाता है किसी भी पार्ट में या किसी भी एरिया में कोई बहुत ज़्यादा सीवियर इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसको रोकने के लिए, उसको प्रिवेंट करने के लिए जो अमिकासिन है उसका यूज किया जाता है। तो गाइस अब नेक्स्ट बात करते हैं। तो गाइस अब नेक्स्ट बात की जाए तो नेक्स्ट आ जाती है अमोक्सिसिलिन, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है गाइस। यह भी एक Antibiotic है जो बैक्टीरिया के इन्फेक्शन को रोकने के लिए यूज की जाती है। गाइस इसमें साल्ट की बात की जाती है, इसमें amoxicillin and potassium clavulanate salt है वो पाया जाता है। तो गाइस इसका यूज की बात करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो guys treat bacterial infection of the skin, bone, joint, respiratory tract and GIT and meningitis. यानी गाइस जब भी हमें कोई भी इन्फेक्शन होता है स्किन में, यानी डर्मेटाइटिस हो जाता है, मतलब कोई भी हमारी स्किन में कहीं पर भी इन्फेक्शन हो जाता है किसी प्रकार का, या फिर बोन हो जाता है, जैसे कि यानी हमारे कोई भी बोन में इन्फेक्शन हो जाता है कहीं पर भी, तो उसको ट्रीट करने के लिए, और जॉइंट यानी अर्थराइटिस जो जो होता है उसको ट्रीट करने के लिए, जो रिथमोटिस अर्थराइटिस वगैरह होता है उनको ट्रीट करने के लिए, और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट यानी जो हमारे जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसमें कहीं इन्फेक्शन हो जाता है, जैसे ट्रेकिया वगैरह में या लंग्स वगैरह में, तो उसको ट्रीट करने के लिए जीआईटी यानी गैस्ट्रिक इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट यानी जो हमारे माउथ से एंड एनस तक होती है उसमें कहीं पर भी इन्फेक्शन हो जाता है किसी प्रकार का, तो उसके लिए, और मेनिनजाइटिस यानी जो हमारे ब्रेन की और स्पाइनल कॉर्ड की जो लेयर्स होती है उनमें इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसको ट्रीट करने के लिए यूज किया जाता है। तो वैसे इसका यूज भी सीवियर यानी सीरियस प्रकार के इन्फेक्शन को रोकने के लिए यूज किया जाता है। तो वैसे जो अमिकासिन और अमोक्सिसिलिन है दोनों का ही सीवियर इन्फेक्शन को रोकने के लिए यूज किया जाता है। तो गाइस हमें इनका ध्यान रखना है कि सीवियर इन्फेक्शन में कौन सी यूज की जाती है और नॉर्मल बैक्टीरियल इन्फेक्शन में कौन सी यूज की जाती है। तो गाइस इस वीडियो में जो हमने Antibiotics की यूज की, ये बहुत ज़्यादा यूज की जाती है हर हॉस्पिटल एनवायरनमेंट में और हर क्लिनिक पर इसका यूज बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है, तो हमें इनका पता होना बहुत ज़रूरी था। तो I hope इस वीडियो के माध्यम से आप ये समझ गए होंगे कि कौन सी Antibiotics का कब यूज किया जाता है। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। और गाइस आपका कोई भी सवाल है तो वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और कोई नया टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।